हाय, मैं हूं Jatinder Pal Singh और अपनी लास्ट वीडियो के अंदर मैंने आपको एक वेबसाइट के बारे में बताया था जिसके साथ आप अपनी एक Responsive Website का लेआउट तैयार कर सकते हैं सिर्फ ड्रैग एंड ड्रॉप करके। उस वीडियो में मैंने एक लेआउट बनाया था और उसे डाउनलोड किया था। जब मैंने उसे डाउनलोड किया तो मेरे पास ऐसे एक जिप फाइल बनकर आ गई थी जिसे मैंने एक्सट्रैक्ट किया तो मेरे पास लेआउट इट नेम का फोल्डर बन चुका था। इसके अंदर मेरी सारी फाइल्स और फोल्डर्स जो उस वेबसाइट लेआउट को बनाने के लिए लगी हैं वो इस फोल्डर के अंदर आ गई थी। ये देखिए सीएसएस की फाइल्स, इसके अंदर फ़ॉन्ट्स हैं सारे, इसके अंदर bootstrap, जावास्क्रिप्ट की सारी फाइल्स और ये मेरी index.html की फ़ाइल। मैं इसे ब्राउज़ करके दिखा देता हूँ आपको। तो ये वो लेआउट था जिसे हमने सिर्फ ड्रैग एंड ड्रॉप करके बनाया था। अगर आप उस वीडियो को देखना चाहते हैं तो आप इस लिंक के ऊपर क्लिक कर सकते हैं या आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन के अंदर भी पहला लिंक मिल जाएगा। अब हमें इसे अपने अकॉर्डिंग एडिट करना है। मैंने उस वीडियो के अंदर आपको बताया था कि ये मैंने लेआउट, ये वेबसाइट इसी तरह पहले ड्रैग एंड ड्रॉप करके इसका लेआउट बनाया था और उसके बाद इसे एडिट किया था। अब ये देखिए, इसे मैं लेफ़्ट साइड पे कर देता हूँ, जो मेरी वेबसाइट रेडी है। इसकी तरह अब हम इस लेआउट को एडिट करेंगे अपने अकॉर्डिंग। तो मैं स्टार्ट करता हूँ नैव बार से। तो इसे एडिट करने के लिए मुझे इसे टेक्स्ट एडिटर में ओपन करना पड़ेगा। तो मैं पहले इसे राइट क्लिक करके नोटपैड प्लस प्लस में ओपन कर लेता हूँ। अब सबसे पहले मैं अपनी मेन्यू को एडिट करता हूँ इसके अकॉर्डिंग। तो यहाँ पे देखिए मेरे पास लिंक है, तो मैं यहाँ पे सर्च में जाकर फाइंड करूँगा लिंक। तो ये देखिए, ये मेरा सर्च होकर कर्सर उस नैव बार पे आ चुका है। तो सबसे पहले लिंक को मैं लिखता हूँ होम, उसके बाद मैंने लिखा है सर्विसेज और आर टीम। सर्विसेज, इसे मैं कॉपी करके यहाँ पे एक एल आई क्रिएट करता हूँ और उसमें लिख देता हूँ आर टीम। उसके बाद हमारी ड्रॉप डाउन मेन्यू है जिसके अंदर ट्यूटोरियल्स लिखा था मैंने। तो यहाँ पे देखिए ड्रॉप डाउन है, उसे मैं ट्यूटोरियल्स लिख देता हूँ और उसके अंदर जो लिंक्स हैं action, another action, something else, ये वाले, इन्हें मैंने चेंज करके डिज़ाइनिंग, डेवलपमेंट या आप और भी कोई टेक्स्ट लिखना चाहते हैं तो इन्हें उस अकॉर्डिंग एडिट कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पे एक दो एडिट कर देता हूँ, डिज़ाइनिंग, डेवलपमेंट, यहाँ पे लिख देता हूँ H T M L and C S S. Save करके मैं इसे रिफ़्रेश करता हूँ तो ये देखिए होम, सर्विसेज, आर टीम और ट्यूटोरियल्स के अंदर डिज़ाइनिंग एंड डेवलपमेंट आ चुका है। उसके बाद मैंने इस सबमिट बटन को सर्च लिखा था तो मैं इसे एडिट कर देता हूँ, सर्च, और ये बटन ब्लू है लेकिन यहाँ पे सिंपल है बाय डिफ़ॉल्ट, तो इसके बटन की क्लास हम चेंज कर देंगे प्राइमरी, जिसकी वजह से वो ब्लू हो जाएगा। अब इस ट्यूटोरियल्स के बाद मैंने इस पार्ट को डिलीट कर दिया था। यहाँ पे देखिए कुछ भी नहीं है राइट साइड में, लेकिन दो लिंक्स ऐड किए थे। इन लिंक्स को जैसे मैंने ये क्रिएट किए हैं वैसे ही कॉपी करके क्रिएट कर देंगे। यहाँ से मैं कॉपी करता हूँ, कॉपी, और इस लिस्ट के बाद इसे मैं कर देता हूँ टेस्ट, और एक और क्रिएट करके यहाँ पे लिख देता हूँ कॉन्टैक्ट अस। और ये जो फॉर्म है इसके बाद हमारे वो लिंक्स हैं राइट साइड पे जो हैं, लिंक और ड्रॉप डाउन। तो इस चीज़ को मैं पूरे को डिलीट करना चाहता हूँ, तो यहाँ से अनऑर्डर्ड जहाँ से शुरू हो रही है और जहाँ पे ख़त्म हो रही है उस पार्ट को सिलेक्ट करके ये सारी चीज़ मैं डिलीट कर देता हूँ। अब मैं सेव करके यहाँ पे रिफ़्रेश करता हूँ तो देखिए बिल्कुल इसी तरह से मेरी ये मेन्यू बन चुकी है। और यहाँ पे मैंने जेपी वेब लिखा है ब्रांड की जगह पे, तो यहाँ पे देखिए जेपी वेब, सेव और रिफ़्रेश। अब अगर आप देख रहे होंगे कि इसकी प्रोसेसिंग काफ़ी लेट हो रही है, क्योंकि इसके अंदर जो इमेजेस हैं स्लाइडर पे या यहाँ पे, ये सारी इंटरनेट से आ रही हैं क्योंकि इनका पाथ ऑनलाइन है। लेकिन यहाँ पे मेरी ये लोकल इमेजेस हैं इसलिए यहाँ पे जल्दी रिफ़्रेश होता है। तो इसलिए जब हम इसकी इमेजेस को चेंज करेंगे तब ये जल्दी लोड होगा। अब हम इस क्राउज़ल की सेटिंग करते हैं। सबसे पहले तो देखिए ये बिल्कुल नैव बार के साथ है। यहाँ पे मैं थोड़े से ब्रेक लगा देता हूँ ताकि ये नीचे आ जाए। तो यहाँ पे देखिए जहाँ पे अभी हमने अपनी नैव बार की सेटिंग की है, जिसका डिव यहाँ से स्टार्ट होता है, इसके ऊपर मैं कुछ ब्रेक पॉइंट्स लगा देता हूँ, बी आर कॉपी दो तीन बार मैं पेस्ट कर देता हूँ ताकि ये ऊपर से नीचे आ जाए। उसके बाद यहाँ पे देखिए, हमें सर्च करना है कि इसका कोड कहाँ पे है। तो हम इसे कॉपी कर लेते हैं थोड़े से टेक्स्ट को और यहाँ पे सबसे टॉप पे आकर सर्च करते हैं। ये देखिए, फर्स्ट थंबनेल लेबल आ चुका है। यहाँ से मेरा क्राउज़ल स्टार्ट होता है। मैं ये टेक्स्ट डिलीट करने वाला हूँ और इसका पैराग्राफ भी, क्योंकि मैं ये टाइटल और ये पैराग्राफ नहीं चाहता हूँ, मैं सिर्फ इमेजेस चाहता हूँ। तो मैं इस डिव को डिलीट कर देता हूँ और यहाँ पे जो मेरी इमेज का पाथ है इसे चेंज कर देता हूँ। यहाँ पे लिख देता हूँ slider one dot J P G. तो सबसे पहले मुझे इमेजेस रखनी पड़ेंगी। मैं क्या करता हूँ, यहाँ पे एक इमेजेस नेम का फोल्डर क्रिएट करता हूँ और इसके अंदर अपनी जो भी इमेजेस लगाना चाहता हूँ स्लाइडर के लिए उन्हें पेस्ट कर लेता हूँ। तो यहाँ पे जो मैंने ये लेआउट बनाते वक्त, ये वेबसाइट बनाते वक्त जो इमेजेस यूज़ की हैं स्लाइडर पे, उन्हें कॉपी कर लेता हूँ इस फोल्डर से और यहाँ पे पेस्ट कर देता हूँ। अब इन इमेजेस के नाम स्लाइडर वन, टू, थ्री और फोर हैं और ये इमेजेस नेम के फोल्डर के अंदर हैं। तो यहाँ पे पहली इमेज लगाने के लिए इमेजेस फोल्डर के अंदर slider one dot J P G file पड़ी है। ये दूसरी स्लाइड, इसके अंदर इसका इमेज पाथ चेंज करके images slash slider two dot J P G कर देता हूँ और उसके बाद इसका डिव डिलीट कर देता हूँ जिसके अंदर टेक्स्ट है। फिर थर्ड आइटम, इसका इमेज का path images slash slider three dot J P G, इस डिव को डिलीट कर देता हूँ। सेव करके यहाँ पे पहले रिफ्रेश करके दिखा देता हूँ आपको। ये देखिए, ये इमेज वन, टू और थ्री। ये ज़रूरी नहीं है कि आपको सिर्फ इमेजेस तीन ही लगा सकते हैं। अगर आप इससे ज़्यादा लगाना चाहते हैं तो आपको ये डिव कॉपी करने पड़ेंगे। यहाँ पे देखिए, कॉपी पेस्ट और यहाँ पे स्लाइडर फोर लगा देता हूँ मैं। और यहाँ पे थोड़ा सा ऊपर आकर जहाँ पे इसके ये इंडिकेटर्स की सेटिंग है, ये देखिए, ये जो छोटे से डॉट्स हैं इन्हें हम इंडिकेटर्स भी बोलते हैं। इसकी एक लिस्ट को मैं कॉपी करता हूँ और यहाँ पे पेस्ट करके थ्री कर देता हूँ और सेव और रिफ़्रेश। अब देखिए मेरे पास ये इंडिकेटर्स फोर बन चुके हैं और मेरी चौथी स्लाइड भी नज़र आ रही है। लेकिन ये ब्रेक जो मैंने लगाए थे वो काम नहीं कर रहे हैं। मैं यहाँ पे देखता हूँ कि क्या प्रॉब्लम है। ये जो हमारा स्लाइडर है, अगर हम इसके ऊपर ब्रेक लगा दें तो ये शायद ठीक हो जाए। तो यहाँ पे देखिए, इस क्राउज़ल का ये डिव है मेन। अगर हम इसके ऊपर ब्रेक लगा कर देखें, ब्रेक मैं कॉपी कर देता हूँ, तीन बार मैं ब्रेक लगा दिया, सेव। अब यहाँ पे रिफ़्रेश करके देखता हूँ तो ये देखिए, ये स्लाइडर बिल्कुल नीचे आ चुका है और हमारे क्राउज़ल के अंदर जितनी भी हम इमेजेस सेट करना चाहते हैं हम इस तरह से सेट कर लेंगे। उसके बाद हम इस सेक्शन पे आते हैं जिसके अंदर मैंने एक टाइटल, इमेज और मैटर लिखा था। सबसे पहले हमें इस चीज़ को सर्च करना है कि ये कहाँ पे है। मैं कॉपी करके यहाँ पे सबसे टॉप पे आकर सर्च करता हूँ तो ये देखिए मुझे वो टाइटल मिल चुका है। मैं यहाँ पे लिखता हूँ होम, क्योंकि ये मेरा पहला पेज है, होम पेज। तो अगर मैं यहाँ पे टाइटल लिख दूँगा होम तो मुझे अच्छा लगेगा। और उसके बाद ये मैं पैराग्राफ कॉपी कर लेता हूँ और यहाँ पे उसका टेक्स्ट चेंज कर देता हूँ। सेव, रिफ्रेश। इस पैराग्राफ को जस्टिफाई करने के लिए क्लास टेक्स्ट जस्टिफाई, सेव और रिफ्रेश। जैसे मैंने यहाँ पे इसका मैटर थोड़ा सा ज़्यादा लिखा था तो मैं इस पैराग्राफ को दो तीन बार कॉपी पेस्ट कर देता हूँ। कॉपी, एक बार पेस्ट, दो बार पेस्ट, सेव, रिफ्रेश। अब यहाँ पे बस मुझे इमेज लगानी है, तो यहाँ पे सबसे पहला पैराग्राफ जो था यहाँ पे मैं इमेज लगाता हूँ। इमेज सोर्स के अंदर मैं इमेजेस फोल्डर के अंदर एक इमेज रख लेता हूँ जिसका नेम Jatinder डॉट जे पी जी दे देता हूँ, उसे लगाता हूँ। तो यहाँ से मैं अपनी इमेज कॉपी करता हूँ जिसका मैं नेम Jatinder डॉट जे पी जी रख देता हूँ और इसकी हाइट विड्थ सेट कर देता हूँ 300 पिक्सल, सेव और रिफ्रेश। तो ये देखिए मेरी इमेज लग चुकी है। इसे लेफ़्ट अलाइन कर देता हूँ, तो उसके लिए अलाइन लेफ़्ट, सेव, रिफ्रेश। अब यहाँ से इसकी स्पेस देने के लिए मैं इसकी हॉरिजॉन्टल स्पेस सेट कर देता हूँ। उसके लिए H space five, save, refresh. तो ये देखिए इसी तरह से ये टाइटल, टेक्स्ट और इमेज लग चुकी है। अब यहाँ पे हम सेक्शन वन और टू की इमेजेस को सेट करते हैं। तो उसके लिए मुझे इनमें से कोई टेक्स्ट को कॉपी करना पड़ेगा ताकि ये मैं सेक्शन ढूंढ पाऊँ कि यहाँ पे नोटपैड की फ़ाइल में ये कहाँ पे है। तो सबसे टॉप पे जाकर मैं सर्च करता हूँ I am in section one. तो ये देखिए उसके डिव्स आ चुके हैं। ये टेक्स्ट है उसके और ये जो टैब का टाइटल है। यहाँ पे मैंने इसे एडिट करके लिखा है लेटेस्ट न्यूज़ और सेक्शन टू का टाइटल मैंने दिया है इम्पोर्टेंट न्यूज़। सेव और रिफ्रेश। अब हमारे पास ये दोनों एडिट हो चुके हैं। इसका मैंने टेक्स्ट डिलीट करके ये इमेजेस लगाई थी। इमेज का टाइटल, इमेज और उसके बाद एक हॉरिजॉन्टल लाइन ऐड की थी। तो इसलिए मुझे I am in section one delete करना पड़ेगा। ये देखिए यहाँ पे मैं क्या करता हूँ, इस पैराग्राफ को कट करके सबसे पहले एक एच थ्री टैग लेता हूँ जिसके अंदर मैं वो टाइटल लिख देता हूँ। और उसके बाद इमेज लगाता हूँ। इमेज सोर्स, इमेजेस के अंदर मैं कुछ इमेजेस रख लेता हूँ और उसका नाम मैं यहाँ पे दे देता हूँ। तो उस फोल्डर में से लेटेस्ट, लेटेस्ट वन, टू और थ्री ये पिक्चर्स मैंने इस सेक्शन के लिए यूज़ की थी जिनका नेम लेटेस्ट वन, टू और थ्री है। तो मैं यहाँ पे लेटेस्ट वन डॉट जे लगा देता हूँ। इस इमेज का टाइटल लग चुका है, इमेज लग चुकी है और उसके बाद एक हॉरिजॉन्टल लाइन। मैं सेव करके यहाँ पे रिफ्रेश करता हूँ तो देखिए इस लेटेस्ट न्यूज़ सेक्शन के अंदर मेरा टाइटल लग चुका है और एक इमेज लग चुकी है। ये इमेज काफ़ी बड़ी है, इसलिए मुझे क्या करना पड़ेगा, यहाँ पे इसकी क्लास ऐड कर देता हूँ जिसके अंदर मैं बताता हूँ कि ये एक इमेज है और इस इमेज को रिस्पॉन्सिव सेट करें। सेव और रिफ्रेश।
अब देखिए ये बिल्कुल सेट नज़र आ रही है। इसी तरह से मैं बाकी को कॉपी एंड पेस्ट कर देता हूँ और इमेजेस के पाथ चेंज कर देता हूँ और उसके टाइटल चेंज कर देता हूँ। तो यहाँ पे मुझे क्या करना पड़ेगा, इस सारी चीज़ को मैं कॉपी करके दो बार पेस्ट कर देता हूँ और इसके टाइटल और इमेजेस पाथ को चेंज कर देता हूँ। लेटेस्ट टू डॉट जे पी जी, यहाँ पे लेटेस्ट थ्री डॉट जे पी जी और इसका टाइटल क्या है, development process. Save, refresh. तो देखिए लेटेस्ट न्यूज़ सेक्शन के अंदर मेरी तीनों इमेजेस लग चुकी हैं। इसी तरह से इम्पोर्टेंट न्यूज़ के अंदर मैं इसे कॉपी करता हूँ एक चीज़ को, और यहाँ पे ये उसका सेकंड पैनल है जिसके अंदर I am in section two नज़र आ रहा है, ये वाला। इस पैराग्राफ को डिलीट करके मैं उस चीज़ को पेस्ट कर देता हूँ और इनके टाइटल और इमेजेस को चेंज कर देता हूँ। तो यहाँ पे मैंने पहले लगाई है इमेज क्रिकेट स्टेडियम की, तो क्रिकेट स्टेडियम यहाँ पे मैं इमेजेस रख लेता हूँ वो वाली। ये देखिए, तो पहले मैंने लगाई है स्टेडियम की इमेज, कॉपी, फिर क्रिकेट बॉल एंड बेल्स, जिस इमेज का नेम है बॉल। उसके बाद सिटिंग अरेंजमेंट इनसाइड स्टेडियम और इसका नेम है चेयर्स। सेव, रिफ्रेश, और ये देखिए इम्पोर्टेंट न्यूज़ सेक्शन भी हमारा रेडी हो चुका है इमेजेस के साथ। यहाँ पे मैं आपको दिखा देता हूँ कि ये सारा कुछ रिस्पॉन्सिव है। ये देखिए जब मैंने इसे छोटा किया तो ये हमारी मेन्यू इस तरह से नज़र आ रही है और ये हमारा स्लाइडर भी छोटा हो चुका है और ये हमारा सेक्शन टेक्स्ट और इमेज वाला और ये दोनों लेटेस्ट न्यूज़ और इम्पोर्टेंट न्यूज़। अब मुझे क्या करना है, यहाँ पे मैंने एक इमेज लगाई थी और इसका टेक्स्ट चेंज करना है। तो उसके लिए पहले मुझे ये सर्च करना पड़ेगा कि ये कहाँ पे है, लॉन्च डेमो मॉडल। तो सबसे टॉप पर आकर मैं सर्च करता हूँ लॉन्च ये देखिए वो टाइटल आ चुका है जिस पे मैंने लिखा है सी माई पिक। तो ये वो लिंक है जिसके क्लिक पे मेरी इमेज आती है। ये देखिए मैं आपको दिखा देता हूँ, ये वाली। तो यहाँ पे मैं चेंज कर चुका हूँ, लॉन्च मॉडल डेमो की जगह मैं सी माई पिक लिख चुका हूँ। इसके क्लिक पे मेरे पास ये नज़र आ रहा है model title, cross button, dots, close और सेव चेंजेस। मैं मॉडल टाइटल सर्च करता हूँ, इसके नीचे ही होगा। ये देखिए क्रॉस बटन, मॉडल टाइटल। यहाँ पे मैं अपनी इमेज का नेम दे देता हूँ और यहाँ पे जो तीन डॉट्स हैं अपनी इमेज लगाता हूँ। इमेजेस फोल्डर के अंदर जतिंदर डॉट जे पी जी की जो इमेज पड़ी है मैं वही लगा देता हूँ यहाँ पे, और इसकी पहले से ही क्लास सेट कर देता हूँ ताकि वो काफ़ी बड़ी नज़र ना आए। Image, image, responsive, save, refresh. अब मैं इस पर क्लिक करता हूँ तो देखिए टाइटल और इमेज आ चुकी है। यहाँ से अगर मैं क्लोज बटन रखना चाहता हूँ तो मैं रख लूँगा, अदरवाइज़ डिलीट कर देता हूँ। तो उसके नीचे ये देखिए इस डिव के अंदर मेरा क्लोज और सेव चेंजेस के बटन हैं। अगर मुझे चाहिए तो मैं इन्हें रख लेता हूँ, अगर नहीं तो मुझे ये पूरा डिव डिलीट करना पड़ेगा। Save, refresh, see my pic, और ये देखिए मेरी इमेज और टाइटल लग चुका है और बाकी सारी चीज़ें डिलीट हैं। उसके बाद आप इस ब्लॉक कोड का टेक्स्ट चेंज कर सकते हैं, वो भी इसके नीचे ही है। ये देखिए यहाँ पे मैं लिख देता हूँ और यहाँ पे अपना नेम और यहाँ पे अपने चैनल का नेम। आप अपनी रिक्वायरमेंट के हिसाब से अपनी सेटिंग कर लीजिए। सेव, रिफ्रेश। तो हमारा ये सारा सेक्शन रेडी हो चुका है। अब हमारा ये सेंटर वाला पार्ट है जिसके अंदर इन इमेजेस को चेंज करता हूँ और इनके टाइटल, टेक्स्ट और बटन्स। तो उसके लिए मैं इसे कॉपी करता हूँ और यहाँ पे टॉप पे जाकर सर्च करता हूँ थंबनेल्स लेबल। यहाँ पे मैं वही सारी चीज़ें लिखता हूँ जो मैंने यहाँ पे सेट की थी। स्वीट होम, इसे मैंने सेंटर में करने के लिए क्लास यूज़ की टेक्स्ट सेंटर। इसका मैटर भी आप चेंज कर सकते हैं, मैं यहाँ पे नहीं करूँगा। उसके बाद इसकी इमेज यहाँ से चेंज होगी, तो मैं यहाँ पे पहले इमेजेस रख लेता हूँ। यहाँ पे देखिए मैंने थम्स नेम से ये तीन पिक्चर सेव की थी, इन्हें यहाँ पे पेस्ट करता हूँ और इन्हें यूज़ करता हूँ। तो यहाँ पे इसका सोर्स चेंज करके इमेजेस फोल्डर के अंदर मेरे पास thumbs thumb one dot J P G ये इमेज पड़ी है। सेव करके यहाँ पे रिफ़्रेश करता हूँ तो देखिए पहली इमेज चेंज हो चुकी है और उसका टाइटल सेंटर में आ चुका है और ये बाकी का टेक्स्ट। यहाँ से मैंने ये बटन ही रखा था, बाकी एक्शन डिलीट कर दिया था। तो यहाँ पे देखिए ये वो बटन है पहले वाला और ये दूसरे वाला लिंक, मैं इसे डिलीट कर देता हूँ और यहाँ पे एक्शन की जगह पे रीड मोर लिख देता हूँ। और अगर आप इसका कलर कोई चेंज करना चाहते हैं तो अगर आपको bootstrap की क्लासेस का पता है तो आप उस हिसाब से नेम रख सकते हैं। सक्सेस करें तो ये ग्रीन कलर का हो जाता है। ये देखिए, अगर आप थोड़ा सा रेड चाहते हैं तो उसके लिए डेंजर, सेव, रिफ्रेश। इसका आप अगर टेक्स्ट जस्टिफाई करना चाहते हैं तो जैसे मैंने इसे सेंटर में किया था उसी तरह से इसे जस्टिफाई कर देता हूँ क्लास लगाकर। पैराग्राफ में क्लास टेक्स्ट जस्टिफाई, सेव और रिफ्रेश। इसी तरह से बाकी की भी इमेजेस और टेक्स्ट चेंज कर सकते हैं, वो उसके नीचे हैं। ये देखिए, इसकी पहले इमेज, इमेजेस के अंदर thumb two dot J P G, title, special meetings, image मैं देख लेता हूँ मीटिंग्स के लिए क्या है। थंब थ्री, तो मैं थंब थ्री कर देता हूँ इसे। यहाँ पे क्लास लगा देता हूँ सेंटर करने के लिए टेक्स्ट सेंटर, और यहाँ पे जस्टिफाई करने के लिए क्लास टेक्स्ट जस्टिफाई। इसी तरह से तीसरी इमेज जिसका नेम है thumb two dot J P G, images name के फोल्डर के अंदर मोबाइल सर्विसेज, Text class text center class text justify. Action button रहने देता हूँ और दूसरा डिलीट कर देता हूँ और यहाँ पे एक्शन की जगह रीड मोर लिख देता हूँ। इसी तरह दूसरे पे भी इसे डिलीट करके रीड मोर, सेव और रिफ्रेश। तो देखिए मेरे थंबनेल्स की भी सेटिंग हो चुकी है और ये भी रिस्पॉन्सिव है। ये देखिए स्वीट होम, इसकी इमेज और टेक्स्ट साइज़ के अकॉर्डिंग एडजस्ट हो रहा है। उसके बाद हमारी एक चीज़ रह गई है, फुटर। अब मैं इसकी सेटिंग करता हूँ। तो इसकी सेटिंग करने के लिए पहले इसे सर्च करना पड़ेगा कि ये कहाँ पे है। तो मैं इसे कॉपी करता हूँ और यहाँ पे टॉप पे आकर सर्च करता हूँ। ये वहाँ पे पहुँच गया और यहाँ पे मैं अपना एड्रेस दे सकता हूँ। आपका जो भी एड्रेस है या जो भी आप वेबसाइट पे देना चाहते हैं, आप उस टेक्स्ट को चेंज कर दीजिए, अपने फ़ोन नंबर्स चेंज कर दीजिए और सेव करके यहाँ पे रिफ़्रेश कर दीजिए। उसके बाद इस फॉर्म की जगह पे मैंने सिर्फ ईमेल एड्रेस, पासवर्ड और सबमिट बटन की जगह पे लॉगिन चेंज करके ये चेंजेस किए थे। बाकी चीज़ें मैंने डिलीट कर दी थी। तो ये देखिए उसके नीचे ही वो फॉर्म है। मैं थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन करता हूँ, यहाँ से वो फॉर्म स्टार्ट हो चुका है। ये देखिए लेबल ईमेल एड्रेस का, ये लेबल पासवर्ड का और उसके नीचे ये फाइल इनपुट और एग्जाम्पल, जो ये दोनों लाइंस हैं। तो मैं इसे डिलीट करना चाहता हूँ तो मैं इसे डिलीट कर देता हूँ लेबल को, इसे भी डिलीट कर देता हूँ पैराग्राफ को। ये डिव के अंदर है तो मुझे फॉर्म ग्रुप का ये डिव नहीं चाहिए। उसके बाद ये वाला डिव भी मुझे नहीं चाहिए, चेक मी आउट, इसे भी डिलीट कर देता हूँ। अब मेरे पास सिर्फ ईमेल एड्रेस, पासवर्ड और सबमिट का बटन रह गया है। इसकी जगह मैं लॉगिन लिखना चाहता हूँ। सेव करके यहाँ पे रिफ़्रेश करता हूँ तो देखिए बिल्कुल इसी फॉर्म की तरह ये मेरा फॉर्म रेडी है। अब मैं अपने कोलैप्सिबल ग्रुप की सेटिंग करता हूँ, जिसकी जगह पे मैंने आर ब्रांचेज, आर स्टाफ और आर कंटैक्ट्स लिखा था। यहाँ पे देखिए सिर्फ दो हैं। मैं आपको एक और क्रिएट करना बताता हूँ कि कैसे करेंगे। सबसे पहले इसे सर्च करता हूँ मेरे ख्याल से सर्च करने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि इसके नीचे ही होगा फॉर्म के बाद ही, क्योंकि हमने ये लगाया था। ये देखिए कोलैप्सिबल ग्रुप आइटम वन, तो इसकी जगह पे मैं करता हूँ आर ब्रांचेस या जो भी आप करना चाहते हैं। इसकी जगह पे टेक्स्ट लिख सकते हैं, जैसे मैंने यहाँ पे लिखा है। अगर आप कोई इमेज लगाना चाहते हैं तो आप इमेज लिख सकते हैं। और अगर आप इसे जस्टिफाई करना चाहते हैं तो आप यहाँ पे एक क्लास और ऐड कर दीजिए, टेक्स्ट जस्टिफाई। सेव करके मैं यहाँ पे रिफ्रेश करके देखता हूँ तो आर ब्रांचेस टेक्स्ट जस्टिफाइड। इसी तरह से बाकी के दो, यहाँ पे मैंने लिखा है आर स्टाफ, यहाँ पे यही टेक्स्ट कॉपी कर देता हूँ और इसमें क्लास ऐड कर देता हूँ टेक्स्ट जस्टिफाई। सेव, रिफ्रेश। तो यहाँ पे आर ब्रांचेस और आर स्टाफ आ चुका है, लेकिन यहाँ पे मैंने एक और क्रिएट किया था आर कॉन्टैक्ट्स। तो इसे कैसे करेंगे, उसके लिए आपको एक डिव की सारी सेटिंग कॉपी करनी पड़ेगी। तो यहाँ पे देखिए एक और क्रिएट करता हूँ, आर स्टाफ को मैं कॉपी कर लेता हूँ। ये देखिए इसका बॉडी पैनल जिसके अंदर टेक्स्ट है और ये डिव जिसका टाइटल है, इसके अंदर ये दोनों सेट हैं। तो मैं इस डिव को कॉपी कर लेता हूँ यहाँ से लेकर यहाँ तक और यहाँ पे पेस्ट कर देता हूँ एक और क्रिएट करने के लिए, जिसे मैं नेम देना चाहता हूँ आर कॉन्टैक्ट्स। और यहाँ पे इस टेक्स्ट की जगह पे मैं लिख देता हूँ मोबाइल नंबर और फ़ोन नंबर। सेव और यहाँ पे रिफ्रेश। तो देखिए मेरे पास आर कॉन्टैक्ट्स का भी आ चुका है, लेकिन ये अभी चलेगा नहीं। ये देखिए मैं इस पर क्लिक करता हूँ तो ये ओपन हो रहा है, आर स्टाफ पे क्लिक करता हूँ तो उसका डाटा ओपन हो रहा है, आर कॉन्टैक्ट्स पे क्लिक करता हूँ तो इसका ही ओपन हो रहा है क्योंकि मैंने इसे कॉपी किया था। तो इसे ठीक करने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, यहाँ पे मैं आपको बताता हूँ कि ये कोलैप्सिबल की अलग-अलग आईडी होती है कि इसके क्लिक पे कौन सा मैटर ओपन हो, इसके क्लिक पे कौन सा मैटर ओपन हो। तो मैंने इसे कॉपी किया था, तो ये देखिए ये इसकी पेरेंट एलिमेंट आईडी है 107459, जो यहाँ पे भी है आर स्टाफ के अंदर। ये देखिए आर स्टाफ के क्लिक पे वो इस आईडी को ढूंढता है और इस आईडी वाला डाटा जो ये है उसे डिस्प्ले करता है। तो यहाँ पे मुझे क्या करना पड़ेगा, इसकी आईडी चेंज करनी पड़ेगी। मैं इसे कर देता हूँ 500, इसे कट करके 500, सेव। अब मैं यहाँ पे रिफ़्रेश करता हूँ तो ये चलेगा। ये देखिए, अब हमारी सिर्फ एक चीज़ रह गई है जो है कॉपीराइट। तो यहाँ पे ये होम, लाइब्रेरी, डाटा बिल्कुल इसके नीचे ही होगा। ये देखिए होम, मैं इसे डिलीट कर देता हूँ, लाइब्रेरी इसे भी डिलीट कर देता हूँ, और ये जो डाटा है इसे भी डिलीट कर देता हूँ, और यहाँ पे कॉपीराइट मैटर को पेस्ट कर देता हूँ। ये देखिए, यही टेक्स्ट मैं कॉपी करके यहाँ पे पेस्ट कर देता हूँ, इसे पैराग्राफ में लिख देता हूँ पी स्टार्ट, यहाँ पे क्लोज, और यहाँ पे इसकी एक क्लास ऐड कर देता हूँ टेक्स्ट सेंटर, ताकि ये बिल्कुल सेंटर में आए। सेव करके यहाँ पे मैं रिफ़्रेश करता हूँ तो ये देखिए ठीक उसी तरह हमारा कॉपीराइट का मैटर भी लग चुका है। लेकिन इसके बीच में थोड़ी सी ब्रेक लगानी पड़ेगी मुझे। तो यहाँ पे देखिए इसका डिव ये है, यहाँ पे मैं एक ब्रेक लगा देता हूँ, सेव और रिफ़्रेश। तो देखिए हमारा लेआउट एग्जैक्टली जैसा यहाँ पे था वैसा तैयार हो चुका है और सारा कुछ अच्छी तरह से काम कर रहा है और ये सारा कुछ रिस्पॉन्सिव भी है। अब लास्ट में मैं आपको एक और चीज़ बताता हूँ, क्योंकि वेबसाइट सिर्फ एक पेज की नहीं होती है, उसमें मल्टीपल पेजेस होते हैं। जैसे मैंने यहाँ पे लिंक लगाए हैं सर्विसेज, अगर कोई सर्विसेज पे क्लिक करे तो एक न्यू पेज ओपन हो जिसके अंदर यहाँ पे सर्विसेज लिखा है और उसका टेक्स्ट और इमेज जो भी हम चेंजेस करना चाहते हैं उस पेज में कर सकें, और वो पेज इस तरह से हाईलाइट हो। जैसे अभी हम होम पेज पे हैं तो ये हाईलाइट हो रहा है, अगर हम सर्विसेज पेज पे क्लिक करेंगे तो ये हाईलाइटेड सर्विसेज पे आएगा, होम पे नहीं। तो मैं अलग-अलग पेजेस क्रिएट करके आपको बताता हूँ कि कैसे करेंगे। देखिए मल्टीपल पेजेस को यहाँ पे क्रिएट करना हमारे लिए काफ़ी आसान होगा क्योंकि सारा कुछ रेडी है। लेकिन सबसे पहले मैं आपको ये सुजेशन देना चाहता हूँ कि आप जो जो भी पेजेस क्रिएट करना चाहते हैं उनके बारे में पहले ही सोच लीजिए। उसका रीज़न मैं आपको बताता हूँ। ये देखिए अपनी फ़ाइल के अंदर आकर जहाँ पे मैंने अपनी मेन्यू बनाई थी क्राउज़ल के बाद हमारे पास ये हमारी नैब बार के लिंक्स हैं। होम, मैं यहाँ पे इसका लिंक दे देता हूँ index dot H T M L.
जो इसी पेज का लिंक है। ये देखिए index dot H T M L इस पेज का नेम है। सर्विसेज पेज का मैं लिंक जो दूंगा उसे नेम दे देता हूँ services dot H T M L. Our team के पेज को मैं एक team dot H T M L का पेज बनाऊंगा और उसके बाद ट्यूटोरियल्स के लिए मैं ट्यूटोरियल्स का एक पेज बनाऊंगा और यहाँ पे डिज़ाइनिंग के लिए डिज़ाइनिंग का पेज बनाऊंगा। इसी तरह से आप जो जो भी पेजेस बनाना चाहते हैं उनके आप नेम इस तरह से पहले ही सेट कर लीजिए। ये मैं इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि अब मुझे क्या करना है, इस पेज को सेव एज करके अपने उस फोल्डर के अंदर सेव करना है जहाँ पे मेरी इंडेक्स की फ़ाइल है। मैं इसे रीनेम करके दूसरा पेज सर्विसेज, मैं सर्विसेज पेज क्रिएट करता हूँ, services dot H T M L. तो अब देखिए मैं इसे ओपन करता हूँ अपने index dot H T M L page को। ये देखिए मेरा सर्विसेज का पेज उसी फोल्डर के अंदर आ चुका है। अब मैंने दोनों index dot H T M L और services dot H T M L page को ओपन कर लिया है। अब जैसे मैंने इंडेक्स के पेज के अंदर ये मैटर दिया था होम, कॉपी करके मैं इसे सर्विसेज पे सर्च करता हूँ। ये देखिए ये हमारा टाइटल था और ये मेरा पैराग्राफ। तो अब मैं यहाँ पे सर्विसेज पेज है तो यहाँ पे सर्विसेज इसे टाइटल दे देता हूँ और जो भी इसका टेक्स्ट चेंज करना चाहता हूँ सर्विसेज पेज के अकॉर्डिंग और जो भी इसकी इमेज लगाना चाहता हूँ वो लगा सकता हूँ। मैं यहाँ पे इमेज का भी पाथ चेंज कर देता हूँ। मैं क्रिकेट की ये इमेज लगा देता हूँ, यहाँ पे बॉल डॉट जे पी जी लिख देता हूँ और अब इसे सेव करके रिफ़्रेश करता हूँ तो ये मेरा होम का पेज। अब मैं सर्विसेज के ऊपर क्लिक करता हूँ तो ये देखिए बाकी सारा लेआउट बिल्कुल सेम है और मेरा सर्विसेज का पेज ओपन हो चुका है। मैंने आपको बोला था कि सर्विसेज को हमने हाईलाइट करना है, तो उसके लिए देखिए यहाँ पे सर्विसेज वाले पेज के अंदर जहाँ पे हमने मेन्यू की सेटिंग की है उसके अंदर हमें क्या करना है, ये देखिए ये होम की एल आई है, मीन्स ये होम की लिस्ट है जिसके आगे क्लास एक्टिव लगी है। अब हमें इसे कट करके, ये सर्विसेज वाला पेज है इसलिए सर्विसेज के आगे एक्टिव लगा देना है। सेव और रिफ्रेश। अब देखिए होम पेज पे क्लिक करता हूँ तो होम पेज का मैटर आ रहा है और ये हाईलाइट आ रहा है। मैं सर्विसेज पे क्लिक करता हूँ तो ये सर्विसेज का पेज आ रहा है और ये हाईलाइट नज़र आ रहा है। इसी तरह से आप आर टीम का पेज क्रिएट कर सकते हैं। आपको क्या करना है, सेव एज, इसे मैंने नेम दिया है team dot H T M L, तो मैं वही पेज क्रिएट करूँगा team dot H T M L. यहाँ पे हमें ये क्लास हटाकर, ये टीम का पेज है तो यहाँ पे ये क्लास लगा देनी है और इसका मैटर मैं होम सर्च करता हूँ या सर्विसेज, क्योंकि हमने सर्विसेज कर दिया था उसे, इसे आर टीम कर देता हूँ। सेव करके यहाँ पे होम पेज पे क्लिक करता हूँ, सर्विसेज पे क्लिक करता हूँ और आर टीम पे क्लिक करता हूँ। तो देखिए मेरे तीन पेज कितनी जल्दी बन चुके हैं। इसी तरह से आप सारी वेबसाइट के पेजेस बना सकते हैं। अगर आपको ये मेरी वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ इसे लाइक करें और शेयर करें और मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं और मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब करें, जिससे क्या होगा कि जब भी मैं कोई वीडियो अपलोड करूंगा आपको ईमेल में नोटिफिकेशन उसका मिल जाएगा। तो मिलता हूं मैं नेक्स्ट वीडियो में। Take care.